sone ka gobar. एक बार की बात है, किसी शहर में एक बड़े से पेड़ पर एक पक्षी रहता था जिसका नाम था चंपक। सबसे चौंकाने वाली बात यह थी कि उस पक्षी का मल सोने में बदल जाता था। यह बात किसी को भी नहीं पता थी। एक बार उस पेड़ के नीचे से एक शिकारी गुजर रहा था। शिकारी उस पेड़ के नीचे आराम करने के लिए ठहरा। वो आराम कर ही रहा था कि इतने में चंपक नामक पक्षी ने उसके सामने मल त्याग कर दिया। जैसे ही पक्षी का मल जमीन पर पड़ा, वह सोने में बदल गया। यह देखते ही शिकारी बहुत खुश हुआ और उसने उस पक्षी को पकड़ने के लिए जाल बिछाया। चंपक उस शिकारी के जाल में फंस गया और शिकारी उसे अपने साथ घर ले आया। पिंजरे में बंद चंपक को देख शिकारी को चिंता सताने लगी कि अगर राजा को इस बारे में पता चला तो वह न सिर्फ चंपक को दरबार में पेश करने को कहेंगे, बल्कि मुझे भी सजा देंगे। यह सोचकर डर के मारे शिकारी ने खुद ही चंपक को राज दरबार में पेश कर राजा को सारी बात बताई। राजा ने आदेश दिया कि चंपक को सावधानी से रखा जाए और उसे अच्छे से खाना खिलाया जाए। यह सब सुनने के बाद मंत्री ने राजा को कहा, आप इस बेवकूफ़ शिकारी की बात पर भरोसा मत कीजिए। कभी ऐसा होता है क्या कि कोई पक्षी sone ka mal त्याग करे? इसलिए अच्छा होगा कि इसे आज़ादी दे दी जाए। इसलिए अच्छा होगा कि इसे आज़ाद करने का आदेश आप दें। मंत्री की बात सुनकर राजा ने चिड़िया को आज़ाद करने का आदेश दिया। चंपक उड़ते उड़ते राजा के दरवाजे पर sone ka mal त्याग करके गया। यह देखते ही राजा ने मंत्रियों को उसे पकड़ने का आदेश दिया, लेकिन अब बहुत देर हो चुकी थी और चंपक आसमान में उड़ चुका था। उड़ते उड़ते चंपक कह गया, मैं बेवकूफ़ था जो शिकारी के सामने मल त्याग किया। शिकारी बेवकूफ़ था जो मुझे राजा के पास ले गया और राजा बेवकूफ़ था जो मंत्री की बात में आ गया। सभी के सभी यहाँ पर बेवकूफ़ हैं। एक ही जगह पर बेवकूफ़ों की फौज लगी पड़ी है। तो बच्चों, इस कहानी से हमें सीख मिलती है कि कभी भी दूसरों की बातों में नहीं आना चाहिए और अपने दिमाग का इस्तेमाल हमें करना चाहिए।